sirf Ek Gmail I'd se koi hacker kaise aapke phone ko hack kar sakta hai, सो आज की इस video में हम ये जानेंगे। सो बेसिकली ये video को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, जहां फर्स्ट पार्ट में यानी इस video में हम ये जानेंगे कि अगर आपकी Gmail I'd कोई hack कर लेता है तो वो सिर्फ आपकी एक Gmail I'd और पासवर्ड से कैसे वो आपके फ़ोन को कंट्रोल कर सकता है, यानी कैसे hack कर सकता है, वो हम जानेंगे। और इस video में आपको कुछ लाइव दिखाने वाला भी हूँ। वहीं सेकंड पार्ट में हम ये जानेंगे कि आप अपनी Gmail I'd को hack होने से कैसे बचा सकते हो, because Gmail I'd hack होना बहुत ही आसान है, कोई भी आपकी Gmail I'd hack कर सकता है। थर्ड और लास्ट पार्ट में हम ये जानेंगे कि अगर वाकई में आपकी Gmail I'd किसी ने hack कर ली है तो इसका पता आप कैसे लगा सकते हो और इसका क्या-क्या सोल्यूशन है वो मैं आपको पार्ट थ्री में बताऊंगा, क्योंकि Gmail I'd hack होना मतलब आपके फ़ोन को hack करना। सो, ये दोनों वीडियो पार्ट टू और पार्ट थ्री आपको इसी यूट्यूब channel पे देखने को मिलेगा। सो, तो channel को subscribe करके ऑल नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लें ताकि इस तरह की जब मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, ये समझने के लिए कि कोई आपके सिर्फ एक Gmail I'd से आपके फ़ोन को कैसे hack कर सकता है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जब आप कोई Gmail I'd अपने फ़ोन में लॉगिन करते हो तो वो आपके फ़ोन को पूरी तरह कंट्रोल कर सकती है सिर्फ एक Gmail I'd। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप इसे गूगल अकाउंट गूगल में टाइप करके सर्च करके देख सकते हो, आपकी लाइव लोकेशन एक्सेस की जाती है, बहुत कुछ किया जा सकता है सिर्फ आपकी एक Gmail I'd से। इसलिए मैंने यहाँ पे कुछ एग्जांपल मैं आपको दिखा सकता हूँ, चार पांच पॉइंट बताऊँगा जिससे आपको यकीन हो जाएगा कि हाँ सिर्फ एक Gmail I'd और पासवर्ड से कोई भी आपके फ़ोन को hack कर सकता है। तो चलिए यहाँ से हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि सिर्फ एक Gmail I'd और पासवर्ड से कोई भी आपके फ़ोन को पूरी तरह hack कर सकता है। इसका पहला एग्जांपल आप ये ले लो कि सिर्फ एक Gmail I'd और पासवर्ड अगर आपको किसी दोस्त का पता चल जाता है तो आप उसकी सहायता से उनके अदर सोशल मीडिया अकाउंट या यूपीआई एप्लीकेशन उन सभी का पासवर्ड पता कर सकते हो। तो देखो यार, यहाँ पे अगर मैं आपको कुछ एग्जांपल दूंगा तो वो सरफेस वेब से रिलेटेड ही होगा, तो इसलिए आपको यहाँ पे समझना होगा कि अगर सरफेस वेब पे कई ऐसी वेबसाइट है जिससे एक Gmail I'd और पासवर्ड से फ़ोन को hack किया जा सकता है काफ़ी हद तक, तो सोचो ज़रा डार्क वेब पर भी ऐसी कई वेबसाइट है जिसे आप सरफेस वेब से एक्सेस नहीं कर सकते। उसे एक्सेस करने के लिए आपको डार्क वेब यूज़ करना होगा। तो चलिए यहाँ से सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सिर्फ Gmail I'd और पासवर्ड से कोई आपके अदर सोशल मीडिया अकाउंट का पासवर्ड कैसे पता कर सकता है। सो ये पता करना बहुत ही आसान है। इसके लिए उसे कुछ नहीं करना है, गूगल में आना है और यहाँ पे टाइप करना है गूगल अकाउंट। जैसे वो यहाँ पे सर्च करेंगे गूगल अकाउंट तो इस प्रकार का उसे इंटरफेस देखने को मिलेगा।
इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल अकाउंट का, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन शो करेंगे, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो करेगा go to Google account, simply आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ से आपको अगर आपकी Gmail I'd यहाँ पे लॉगिन नहीं है तो सबसे पहले आपको अपनी Gmail I'd यहाँ पे लॉगिन करनी होगी।
देन उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन शो करेंगे।
सो, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो करेगा सिक्योरिटी का, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो करेगा पासवर्ड मैनेजर का, तो सिंपली आपको पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन यहाँ से आपको कुछ ऑप्शन और मिलेंगे। तो यहाँ से अगर आपको पासवर्ड अपना देखना है कि आपने 10 साल पहले जिस भी सोशल मीडिया अकाउंट या फिर किसी भी वेबसाइट पे लॉगिन किया था वो पासवर्ड क्या है, तो आपको यहाँ पे गो टू पासवर्ड पे चेकअप पे क्लिक करना है। अगर आपको सभी पासवर्ड का एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना है जिससे आप ये पता लगा सको कि आपने कौन सी साइट पे कौन सा पासवर्ड यूज़ किया है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे सेटिंग का एक आइकन पासवर्ड मैनेजर के जस्ट सामने आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो और उसके बाद यहाँ से आपको वो सब साइट्स एप्लीकेशन मिल जाएगी जिनका आप पासवर्ड पता करना चाहते हो कि यहाँ पे आपने कौन सा पासवर्ड एंटर किया था। जिसका भी आपको पासवर्ड पता करना है सिंपली आपको उसके सामने थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक ऑप्शन शो करेगा वेब पासवर्ड का, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको इस अकाउंट का पासवर्ड दिखा दिया जाएगा। सो इस तरह आप कितना ही पुराना पासवर्ड क्यों ना हो बस एक क्लिक में पता कर सकते हो।
दूसरा एग्जांपल मैं आपको ये देख सकता हूँ कि सिर्फ Gmail I'd और पासवर्ड से कोई भी आपकी डिवाइस की लाइव लोकेशन, आपके डिवाइस को फॉर्मेट या इरेज या आपके डिवाइस को लॉक कर सकता है सिर्फ आपकी एक Gmail I'd से। सो ये करने के लिए उसे कुछ नहीं करना है, गूगल में आना है फिर से और यहाँ पे टाइप करना है फाइंड माई डिवाइस। और जैसे वो यहाँ पे सर्च करेंगे फाइंड माई डिवाइस तो यहाँ से कुछ ऐसी वेबसाइट आ जाएगी आपके सामने। तो उसे सबसे फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करना है फाइंड माई डिवाइस। तो जैसे हम चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं और जैसे यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो ये Gmail I'd अगर आपकी जिसने भी हैक कर लिया है तो उसे कुछ नहीं करना है, इस वेबसाइट पे बस वो Gmail I'd को लॉगिन करना है अपने Gmail I'd और पासवर्ड से। जैसे वो वहाँ पे लॉगिन करेगा इस साइट पे तो ये तो वो आपके फ़ोन की लाइव लोकेशन निकाल सकता है, आपके फ़ोन को इरेज या फॉर्मेट्स भी कर सकता है और यहाँ तक कि आपके फ़ोन को लॉक भी कर सकता है। सो यहाँ पे मैं चलिए यहाँ पे करके दिखाता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से अभी जो Gmail I'd इस फ़ोन में लॉगिन है तो उस डिवाइस की यहाँ से लाइव लोकेशन निकाली जा सकती है। और इस फ़ोन को यहाँ पे आप देख सकते हो तीन ऑप्शन मिलता है, प्ले साउंड का साउंड प्ले किया जा सकता है, सिक्योर डिवाइस का है, इस डिवाइस को लॉक किया जा सकता है, इरेज डिवाइस पे क्लिक करके इसका इसे फॉर्मेट यानी हार्ड रीसेट किया जा सकता है बिना फ़ोन टच किए। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ये एक सरफेस वेब है, अगर मैं कुछ एग्जांपल देता हूँ सरफेस वेब से ही दे सकता हूँ।
अब आप सोचो, अगर सरफेस वेब पे ऐसी वेबसाइट है जिससे आपके फ़ोन को लाइव लोकेशन निकाली जा सकती है, सिर्फ एक Gmail I'd से आपके फ़ोन को इरेज या फॉर्मेट किया जा सकता है, तो डार्क वेब पे भी ऐसी कई वेबसाइट है जिसे आप सरफेस वेब से एक्सेस नहीं कर सकते, जिसके लिए आपको डार्क वेब यूज़ करना होगा। सो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, अगर आप इसे स्मार्टफोन से यूज़ करोगे इस वेबसाइट को तो यहाँ पे आपके फ़ोन की लाइव लोकेशन शो नहीं होगी, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। इसे अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप में ओपन करके करोगे तो हो जाएगा। अगर आपको इसे स्मार्टफोन से ही करना है तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी। आपको सिंपली फाइंड माई डिवाइस से एक एप्लीकेशन होगी इस तरह की, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर में, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप आईफोन यूज़ करते हो तो आईफोन में आपको ऐप स्टोर में सर्च करोगे गूगल फाइंड माई डिवाइस, तो वहाँ पे भी आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो वहाँ से भी आप किसी की सिर्फ एक Gmail I'd और पासवर्ड से उनकी लाइव लोकेशन, उनके फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हो, यानी हार्ड रिसेट कर सकते हो। सो ये था कुछ एग्जांपल जिससे आपको ये पता चल जाए कि सिर्फ एक Gmail I'd और पासवर्ड से कोई भी आपके फ़ोन को पूरी तरह हैक कर सकता है। सो यहाँ पे जैसे मैंने बताया एक सरफेस वेब के बारे में, यहाँ पे कुछ ऐसी वेबसाइट है, लेकिन डार्क वेब पे इससे कई ख़तरनाक वेबसाइट आपको मिल जाती है जिसमें सिर्फ Gmail I'd और पासवर्ड से आपके फ़ोन को पूरी तरह कंट्रोल किया जा सकता है। सो इस वीडियो का सिर्फ इतना इंटेंशन है कि आप अपनी Gmail I'd को हैक होने से कैसे बचा सकते हो, जो सेकंड पार्ट में हम ये जानेंगे। सो आई होप video आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है या आप किसी तरह की जानकारी आपको चाहिए डार्क वेब या फिर सरफेस वेब के बारे में, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।